दोस्तों, अभी कुछ दिन पहले अमेरिका की एक कमेटी ने कहा था कि भारत को जल्द से जल्द NATO plus countries का हिस्सा बनाया जाए। इस न्यूज़ को लगभग पूरी वर्ल्ड मीडिया ने कवर किया था। फ्रांस ने कहा था कि एशिया में नाटो का विस्तार करना बहुत बड़ी चूक होगी, क्योंकि चीन अभी तक रूस और यूक्रेन को लेकर न्यूट्रल है। रूस की इतनी बुरी कंडीशन होने के बावजूद भी चीन ने रूस को अभी तक कोई भी वेपन सप्लाई नहीं किया है। और अगर एशिया में नाटो प्लस का विस्तार होता है तो ये चीन को भड़काने जैसी एक्टिविटी होगी। अमेरिका के इस NATO plus countries के विस्तार को लेकर सबसे ज़्यादा चीन ही चिंतित था। लेकिन अब आप में से अधिकतर लोग सोच रहे होंगे कि क्या भारत NATO plus countries का हिस्सा बनना चाहेगा। देखिए इसका जवाब हाल ही में भारत के विदेश मंत्री डॉक्टर एस जयशंकर ने दिया है। डॉक्टर एस जयशंकर ने कहा कि भारत कभी भी NATO plus countries का हिस्सा नहीं बनेगा, क्योंकि भारत अपनी सुरक्षा को ध्यान में रखते हुए इतना सक्षम है कि वो चाइना को मुंहतोड़ जवाब दे सकता है। और साथ ही ये भी कहा कि भारत किसी भी देश के साथ किसी भी अलायंस सिस्टम पर विश्वास नहीं करता। अमेरिका के ये आइडियाज ओवरडेटेड यानी पुराने ख्यालात के हैं। और अगर अमेरिका वाकई में भारत के साथ कुछ करना चाहता है तो वो फ्रांस और जर्मनी की तरह डिफेंस कोऑपरेशन करे। दोस्तों, वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगा हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। धन्यवाद।